वैइब एबिर्फै कैसे हैं आप सभी आई हो पाप सब सफ हों दोस्तों मैं ह dedim सुने लेया तो आप देख रहेंiper sans aggregate दोस्तों मैं आज आप को एक कमाल की डिक बताऊंगा facebook लंओ थैस बूक रूर्फैसज की जो आप अपने facebookमें एस्टोरी लगाते हैं कितने भी पुरानी स्टोरी हो पुरानी से पुरानी स्टोरी हो उसको आप कैसे निकारेंगे डाउनलोड कैसे करेंगे उसको पुराने से पुराने तो चले दोस्तो वीडियो की स्टॉरी आप देख सकते हैं, फिर से अपने फेस्टॉक पर वो कहां से घुती हैं, मैं आपको इसे वीडियो में बताँगा दोस्तो वीडियो की स्किप नहीं करना है, आएट अब यता कुश करना है ताकि जो हम आपको बताएं आप अच्छी तरह से अपडेट कर सकें तो दोस्तो चलिए अगर भाई के चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ताकि इसी तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे बाले प्रेंट में आप तक पहुंसता रहें तो चलिए दोस्तो वीडियो की स्टार्ट करते हैं मैं आज आपको लाइप प्रूप डिटेल से लाइप प्रूप दिखाऊंगा और डिटेल से बताऊंगा भी तो चलिए दोस्तो वीडियो की स्टार्ट करते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो की स्टार्ट करते हैं इसके लिए आपको अपना फेस्बूक अपलिकेशन ओपन कर लेना है अपना फेस्बूक अपलिकेशन ऐसे ओपन कर लेंगी अब देख सकते हैं मैं अपने स्टोरी यहां से अपने profile में ऐसे चले जाएंगे, जानेक बाद कुछ ऐसा interface आजाएगा, अब क्या करना है, आपको यहां पर दिख रहा होगा, 3. यह आपकी profile की नीचे, यह 3. का option दिख रहा है, आपको यहां पर चले जाना है पहले, चले यहां पर ऐसे चले जाते हैं, जानेक बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा Active का Option यह Active का Option जो दिख रहा है आपको इसमें क्या करना है टस करना है इसमें जाना है मैं आपको बताए दे रहा हूँ ऐसे टस किया टस करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा आपको क्या करना है यहाँ पर देखें ट्रांसे डिलीट वाली स्टोरी देख रहा है पहले हैं यहां कितने डिलीट की गई है जो भी है यहां यह डिलीट वाली मिलेंगी आपको और दोस्तों यहां पर देख सकते हैं इस्टोरी एक्ट्व का अफसन जो दिख रहा है आपको इसमें जाना है चली मैं इसमें जाता हूं इसमें जाने एक बार देखो दोस्तों कुछ ऐसा इंटर यहां से आपकी स्टोरी जितनी आपने लगाई होंगी वो आपको दिख जाएंगी जाना है अब आपको क्या करना पड़ेगा है और आपको दिख जाएंगी सारी अगर नहीं दिख रहें तो इसके लिए आपको बता दूंग यहां से चिटिंग में जाना है इस प्राइन इत्व है यहां सकते हैं यहां को पर ऊंग एकना पड़ेगा झालर स्टे फरी आफस्ट किग्षण करना चाहेते हैं यहां पर दिया है तो आप यहां से जो भी करणना साहते है हाइड भी कर सकते हैं, अिको अपनी इसका मतलब दिया है दोस्तों आप्की स्टोरी जो है वो पबलिक में जैसे आप में स्टोरी अपने दूसरे के account में share कर देता है कि यह देखिए यह बंदा है यह ऐसा है story लगाया है तो अपने facebook से दूसरे पास share कर देता है तो उससे क्या होता उसे पता चलता है तो आपको क्या करना है अगर आप यह setting करना चाहते है तो यहां से don't allow कर देंगे और यहां पर तीसरे नमर पर आ जाते हैं इस नमर पर तो यहां पर देख से story active का जो option दिया है save story to active turn on active to save your story automatically after two distractions only can see your story active यह देख सकते हैं यहां पर दिया है कि आप अपने story को आप इस time से जो लगाएंगे automatic यहां पर save हो जाएंगे इसके लिए आपको इसको on करना पड़े जा जी हां दोस्तों पहले तो आपके phone में अगर on होगा तो यहां पर जितनी सारी story होगी वो दिख जाएंगी अगर नहीं on है तो आप यहां से on कर लेंगे और जितनी भी story लगाएंगे तो यहां से आपको सों होगी कितनी भी पुरानी story हो तब आपको यह मिल जाएंगी तो आई होप दोस्तों वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद आया हो तो भाई की चैनल पर आप नए है तो पिलिज सब्सक्राइ करें और बेल आइकन के जरू दबाएं ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन जो हम कमाल की अपडेट बताते हैं आपके लिए तो सबसे पहले फ्रेंड पे आप तक पहुंसे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको इसी तरह की कमाल की एगली वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत